आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल Sea News के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
शमशाबाद रोड स्थित Nalanda Town के बाशिंदे पिछले कई दिनों से बदहाली की जिंदगी जी रहे हैं। पिछले दो हफ्तों से घरों के सामने भरा सीवर का पानी Nalanda Town के बाशिंदों के लिए मुसीबत बना हुआ है, जिसके लिए क्षेत्रीय लोगों ने सोसाइटी को लेकर काफी आक्रोश व्यक्त किया है।
अंदर पानी बैक मार रहा है। हम लोग दो जने रहते हैं, रिटायर है मेरे हस्बैंड रेलवे से, और इतनी परेशानी है कि हम दोनों जने रहते हैं, क्या तो हमें डेंगू हो सकता है। अभी हम बीमारी से झेल पाए हैं, अभी हमको कोरोना हुआ था थोड़े दिन पहले अप्रैल में, अब उसके बाद में ये ये बीमारी हमारे सामने खड़ी है। अब मैं इतनी परेशान हूँ कि क्या मैंने यहाँ से कॉलोनी से औरतें इकट्ठी करी तो मैं सोसाइटी वालों के पास में गई लेके, तो सोसाइटी वाले के पास में कोई भी आदमी नहीं मिला मुझे।
कोई भी एक्शन लिया जाए जिससे कि यहाँ के रहने वाले लोगों को इससे निजात मिल सके तथा यहाँ लोगों को बीमारी फैलने के बहुत चांस हैं। यहाँ डेंगू वगैरह फैलने के बहुत ही परेशानियाँ हैं क्योंकि ये गंदा पानी भरा हुआ है और ये पानी यहाँ से निकल नहीं रहा है। It's takes lot of time to go out, you know, ये डेज टुगेदर। तो यहाँ पे खड़ा हो रहा है पानी, तो इससे क्या है कि मच्छर पैदा हो रहे हैं, थोड़ा डेंगू के आसार नज़र आ रहे हैं, जिससे कि यहाँ के लोगों बीमार न पड़ जाएं, इसलिए इस पर कोई ना कोई एक्शन लिया जाए।
वो लोग बस चला रहे थे, अब वो सब अपने जैसे बिल में छुप जाते हैं, ऐसे सब छुप गए हैं। और ये ये प्रॉब्लम आगे बहुत सीवियर होने वाली है। यहाँ पे सबसे बड़ा खतरा तो बीमारियों का है। सबके घरों में बच्चे हैं, सबके घरों में बूढ़े हैं, हैं सब बीमार हो के चुके हैं।
हाँ, एक एक हजार रुपया देते हैं, हजार रुपया देते हैं, हजार रुपये देते हैं, बोलो ना, हजार रुपये देते हैं हम।
सबसे बड़ा खतरा यहाँ बीमारियों का है। ऐसे महामारी के टाइम में इस तरीके की गंदगी आप देख रहे हैं, यहाँ खड़ा होना मुश्किल है, यहाँ पर खड़ा होना मुश्किल है। और सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर जो सोसाइटी वाले हैं उन्होंने हाथ खड़े कर दिए और एक जो लेडी हैं उन्होंने यहाँ का पानी रोक दिया है।
Actually there is no way out. यहाँ पे कोई वे आउट समझ में नहीं आ रहा कि ये समस्या का समाधान कैसे होगा, क्योंकि रोड ऊंची करने से नाली की समस्या तो सॉल्व नहीं हो जाएगी, पानी तो सारा बाहर नहीं चला जाएगा। और मुझे लगता है मोर ओवर ये जो ड्रेनेज की सिस्टम है ये बनना चाहिए। सड़क समस्या नहीं है, समस्या है ये ड्रेनेज सिस्टम जो ये हो नहीं पा रहा है। और मोर ओवर ये पूरे आगरा का ही प्रॉब्लम है कि प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम नहीं हो पा रहा है, जो यहाँ पे भी आ गया है।
उन्होंने इसलिए पैनल हटाया कि वो कह रही हमारे पीछे पानी आता है। अनी, अनीता बॉस। हाँ, तो कह रही हमारे हमारे घर के पीछे पानी आता है और बदबू आती है, मच्छर आती है, हमारे लड़के को डेंगू हो गया है, हम एक्शन लेंगे, ये बोल रही थी कि आप अपने घर जाओ, आप इससे मतलब मत रखो, और जो आएगा उसको गोली मारी जाएगी, जो उसे चालू करेगा उसे चालू तो नहीं होने देंगे। ताजगंज बोल रही है, ताजगंज में देके आए हम। हम्म।